सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा एक का पाठ दस, एक की मात्रा पढ़ेंगे। ये किसकी मात्रा है? एक की मात्रा, बड़े एक की मात्रा। ये देखो बड़े एक की मात्रा कैसे लगती है? ये दो ऐसे, ठीक है ना? इसको हम क्या बोलते हैं? ऐ की मात्रा। इस पे हमको थोड़ा ज़ोर दे के बोलना होता है, ठीक है ना? चलो हम पढ़ते हैं। थ, धन, ऐ की मात्रा, बड़े एक की मात्रा, तो क्या बन गया? थे। ज़ोर हमको जीभ पे थोड़ा ज़ोर लगाना है, थे, ठीक है? तो थ थ के ऊपर एक की मात्रा और ला, दोनों को मिलाएँगे, क्या बन गया? थैला, ठीक है? ये देखो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है थैला। ये कागज़ का भी होता है और कपड़े का भी होता है। हम जब मार्केट जाते हैं तो हम इसका प्रयोग करते हैं। कोई भी सामान डालने के लिए हमारे काम में आता है ना, क्या? थैला। न, धन, एक की मात्रा, बड़े एक की मात्रा, तो क्या बन गया? ने। आपको भी मेरे साथ में बोलना है, क्या बन गया? ने। तो अब इधर देखो यहाँ पे न, बड़े एक की मात्रा और या, तो क्या बन गया? नैया। क्या बन गया? नैया। ये देखो आपको यहाँ दिखाई दे रही है, ये ये लकड़ी की भी बनी होती है और ये किस आकार में होती है? एकदम लंबे आकार में होती है और जल के ऊपर चलने वाली सवारी होती है, जिसे हम नदी आदि भी पार करते हैं। इससे इसको किश्ती या नौका भी कहते हैं। क्या कहते हैं? किश्ती या नौका भी कहते हैं, ठीक है ना? अब स, धन, बड़े एक की मात्रा, स, धन, बड़े एक की मात्रा, तो क्या बन गया? से। क्या बन गया? से। तो इधर देखो स, स के ऊपर बड़े एक की मात्रा, तो क्या बन गया? से। न के पास में छोटी की मात्रा, नी, क, तीनों को मिलाएँगे, क्या बन गया? सैनिक। क्या बन गया? सैनिक। ये हमारे देश की रक्षा करता है, देश के नागरिकों की रक्षा करते हैं। कौन? ये सैनिक, ठीक है ना? और हमारे देश के शत्रुओं पर भी प्रहार भी करता है, देश की सुरक्षा करता है और देश की सीमा पर तैनात भी रहता है। कौन? ये सैनिक, ठीक है? आपको अच्छे से बोलना है। थैला, नैया, सैनिक, ठीक है?
और आपको अब इन पे क से लेके अपने ज्ञ तक पे इसकी एक ही मात्रा को लिखना है और अच्छे से बोल के अपने मम्मी को बताना है, ठीक है? चलो अब हम पाठ पढ़ते हैं। ये देखो ये क्या दिखाई दे रहा है? किराना स्टोर है, ये इधर दो व्यक्ति हैं। एक तो देखो इसको कुछ सामान दे रहा है और ये यहाँ पे ले रहा है। और यहाँ साइकिल देखो, ये चला रहा है और सिलेंडर लेके जा रहा है। यहाँ पे ये देखो ये छकड़े, छकड़ा है, इसको छकड़ा बोलते हैं। ये देखो बैलगाड़ी है, ठीक है ना? तो आज हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं। हम एक ही मात्रा पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ना मेरे साथ। श श के ऊपर बड़े एक की मात्रा तो क्या बन गया? शे, ल, जा, शैलजा। तीनों को मिलाएँगे, क्या बन गया? शैलजा। क के ऊपर बड़े एक की मात्रा तो क्या बन गया? के, ला, श, कैलाश की बहन है। शैलजा कैलाश की बहन है। भ के ऊपर बड़े की मात्रा, भै, क्या बन गया? भै, र, व, भैरव। ब के ऊपर एक की मात्रा, बै बै, ज, नाथ। तो क्या बन गया? भैरव बैजनाथ का चाचा है। भैरव बैजनाथ का चाचा है। आपको भी मेरे साथ में बोलना है। क के ऊपर बड़े एक की मात्रा, क्या बन गया? के, लाश, कैलाश के घर के सामने बड़ा मैदान। तो म के ऊपर बड़े एक की मात्रा, बड़े एक की मात्रा देखो दो लगाई जाती है। मैदान है। कैलाश के घर के सामने बड़ा मैदान है। म के ऊपर इधर देखो और वापस बड़े एक की मात्रा, मैदान में बैल गाड़ी चल रही है। ये देखो यहाँ पे मैदान में बैलगाड़ी चल रही है। ये देखो बैल है इधर। बैल की बैल तेजी से पैर, प के ऊपर बड़े एक की मात्रा, बड़े की मात्रा दो लगती है, पैर उठा रहे हैं। बैल क्या कर रहे हैं? बड़े तेजी से पैर उठा के चल रहे हैं। फैजाबाद, फ के ऊपर बड़े एक की मात्रा, क्या बन गया? फै। फैजाबाद से वैज्ञानिक, व के ऊपर बड़े की मात्रा, वैज्ञानिक आ गया है। फैजाबाद से वैज्ञानिक आ गया है। फैजाबाद से कौन आ गया है? वैज्ञानिक आ गया है। वह नय, न के ऊपर बड़े की मात्रा, नय नी ताल, नैनीताल की सैर, स के ऊपर बड़े की मात्रा, सैर करने जाएगा।
वह नैनीताल की सैर करने जाएगा। गवैया, व के ऊपर बड़े की मात्रा तो वे। गवैया थैला, थ के ऊपर बड़े की मात्रा, थैला लेकर चला गया। गवैया थैला लेकर चला गया। आपको भी मेरे साथ में बोलना है, ठीक है? सैनिक, ये देखो ये सैनिक दिखाई दे रहा है। सैनिक, स के ऊपर बड़े की मात्रा, सैनिक सैनिक, क के ऊपर बड़े की मात्रा, कैमरा कैमरा ले आया, सैनिक कैमरा ले आया। ठीक है, आपने पढ़ा चैप्टर। अब हम करेंगे जोड़कर शब्द बनाइए। ज ज, ये धन और ये बड़े एक की मात्रा, तो यहाँ क्या बन गया? जय, धन को हटाएँगे, स और पास में धन और आ की मात्रा लगाएँगे, तो ये क्या बन गया? जैसा। ठीक है, भ, धन को हटाएँगे, बड़े एक की मात्रा, भय, फिर धन को हटाएँगे, र और इधर धन को हटा के व, तो यहाँ पे क्या बन गया? भैरव। मेरे साथ में बोलना है और आपको मेरे साथ लिखना भी है। म, धन को हटाएँगे, बड़े एक की मात्रा, ठीक है, तो मैं द, आ की मात्रा, न, तो क्या बन गया? मैदान। क्या बन गया? मैदान। ग, व व के ऊपर बड़े की मात्रा, फिर य और ये आ की मात्रा, तो क्या बन गया? गवैया। मेरे साथ बोलना है गवैया। ठीक है, प प के ऊपर ए की मात्रा, हमको ये धन को नहीं लिखना है। ठीक है, फिर धन को हटा के द और फिर इस धन को हटा के ल, तो क्या हो गया? पैदल। क्या बन गया? पैदल। आपको मेरे साथ वापस से बोलना है जैसा, भैरव, मैदान, गवैया, पैदल। ठीक है, आपको भी ये लिखना है और पाठ को अच्छे से पढ़ना है और बड़े एक की मात्रा आपको अच्छे से ध्यान से सीखना है। ठीक है, और मम्मी को ये पाठ पढ़कर सुनाना है। ठीक है, धन्यवाद।